नमस्ते फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं mutton biryani. उसके लिए हमने 1 किलो mutton लिया है और 1 किलो बासमती चावल लिया है अच्छे ब्रांड का। उसे 1 किलो प्याज चाहिए, पाव किलो टमाटर, पाव कटोरी दही, 2 से 3 टेबलस्पून दही, लाल मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर, लगभग 2 इंच अदरक लिया है। ये सूखा नारियल है, उसको ग्रेट करना है। 3 हरी मिर्च और लहसुन पंखुड़ी इसको ज़्यादा चाहिए, 15 से 20 लहसुन पंखुड़ी, धनिया पत्ता। और तड़का बनाने के लिए हमें इसमें ये चक्री फूल लिया है मसालों में से, 3 हरी इलायची ली है छोटी साइज़ की, ये दालचीनी है 2 से 3 इंच, और 7 से 8 ब्लैक पेपर लिया है, और ये लौंग लिया है 4 से 5 लौंग, एक तेज पत्ता। और इसको हम घी में बनाएंगे, उसके लिए घी चाहिए, थोड़ा सा ऑयल और नमक। तो सबसे पहले हम mutton को मैरिनेट करते हैं। Mutton में हम दही डाल के उसे मैरिनेट करेंगे। इसमें जो दही लिया था हमने पाव कटोरी, वो ऐड करेंगे और उसमें एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और हमें एक से 2 टेबलस्पून इसमें नमक डाल के इसे मैरिनेट करते हैं। हमने ये जो हमने Basmati rice लिया था उसको वॉश करके इसका पानी निकाल के एक साइड में ऐसे ही रखा है। अब हम mutton को बॉईल कर लेते हैं। अब हम mutton को कुकर में बॉईल करेंगे। उसके लिए हमने कुकर में थोड़ा सा 2 टेबलस्पून ऑयल डाला है और उसके बाद हम आधा कटोरी प्याज कट किया हुआ उसमें ब्राउन होने तक उसको फ्राई करेंगे। अब हमारा प्याज ब्राउन हो चुका है। उसके बाद हम इसमें जो mutton मैरिनेट किया था उसको डालेंगे। इसको अच्छे से भूनना है हमें। और उसके बाद इसमें हम लगभग एक लीटर पानी डालेंगे।
और इसका ढक्कन बंद करके इसको हम 2 से 3 सीटी इसका निकालना है। इस प्रकार से हमने 1 किलो जो प्याज लिया था उसको इस प्रकार से कट किया है रफ। ये टमाटर वो भी रफ कट करना है और ये हरी मिर्ची उसको आधा आधा कट करना है। अब हम मिक्सर में जो हमने नारियल लिया था वो, ये लहसुन और अदरक और ये धनिया, इसका पेस्ट बना लेते हैं। हमारा mutton अभी 2 सीटी में बॉईल हो चुका है। अब इसे हम एक बर्तन में लिया है और जो हमने मसाले जो हमने पेस्ट बनाया था, अदरक, लहसुन, ये सूखा नारियल और धनिया, इसका हमने ऐसे पेस्ट बनाया है। अब सबसे पहले हम कुकर में घी डालना है हमको। घी डाल दिया है हमने कुकर में। 3 टेबलस्पून हमने घी डाला हुआ है और इसमें और 3 टेबलस्पून हम नॉर्मल रिफाइंड ऑयल डालेंगे। ये गर्म होने के बाद हम इसमें तेज पत्ता ऐड करेंगे। उसके बाद ये जो हरी इलायची है उसको फोड़ के उसमें डालेंगे और जो हमने गरम मसाले लिए थे सब वो डालना है। इसको अच्छे से भूनना है हमें। उसके बाद हरी मिर्च और अब हमने जो प्याज लिया था 1 किलो कट हुआ वो ऐड करेंगे। 1 किलो mutton biryani बनाने के लिए 1 किलो mutton का उसमें 1 किलो राइस चाहिए और 1 किलो ये प्याज भी चाहिए। इसको अच्छे से हल्का ब्राउन कर लेते हैं। प्याज हमारा हल्का ब्राउन हो गया है। इसमें घी की मात्रा अगर आपको कम लगेगी तो आप ऊपर से और भी डाल सकते हैं, क्योंकि biryani अगर tasty बनानी है तो आपको घी की मात्रा ज़्यादा रखनी होगी। और अब हमने जो पेस्ट बनाया था उसको ऐड करेंगे। इसको अच्छे से, इसको भी फ्राई करना है अच्छे से।
3 से 4 मिनट के लिए ऐसे ही फ्राई करते रहिए। पेस्ट हमारा अच्छे से फ्राई हो चुका है, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। अब इसमें हम टमाटर ऐड करेंगे। अब टमाटर सॉफ्ट होने तक उसको फिर से भूनना है हमें। हल्दी 1 चम्मच हल्दी पाउडर, 1 छोटा चम्मच हल्दी। अब टमाटर अच्छे से सॉफ्ट होने तक 2 मिनट के लिए लगभग इसको भूनते रहिए। टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं। अब इसमें हम जो हमने राइस लिया था उसको धो के हमने रखा था साइड में, उसको ऐड करेंगे। इसको 2 से 3 मिनट के लिए जो राइस लिया था उसको मसालों में अच्छे से मिक्स कीजिए। धीमी गैस पे नहीं करना है, मीडियम गैस रख के आपको ये सब करना है। अब इसमें हम 2 टेबलस्पून मिर्ची पाउडर ऐड करेंगे, उसको मिक्स करेंगे अच्छे से। इसके बाद हम इसमें mutton ऐड करेंगे। उसको अच्छे से mutton में मिक्स करने के बाद हम इसमें लगभग 1 लीटर पानी इसके अंदर डालना है। ध्यान रखिए, पानी हमें अच्छे से संभाल के इसमें डालना चाहिए, क्योंकि biryani जो है वो उसके चावल जो है वो लंबे लंबे अच्छे से दिखने चाहिए। अब इसमें हम नमक ऐड करेंगे। हमने पहले mutton में डाला हुआ था नमक, अब उसके अंदाजे से हमें नमक ऐड करना है। अच्छे से मिक्स कीजिए। और अब हम इसको फिर से सिर्फ हम एक सीटी होने तक, एक सीटी भी नहीं होने देना है हमें, सिर्फ इसमें हवा प्रेशर बन जाएगा तो आपको गैस बंद कर देना है। कुकर में प्रेशर बन गया, तुरंत हम गैस बंद कर देते हैं। लगभग 8 से 10 मिनट में आपका कुकर में प्रेशर बन जाएगा। उसके बाद जो भी प्रेशर है उसी के ऊपर हमारा राइस बॉईल हो जाएगा। अब हम कुकर ठंडा होने तक वेट करेंगे। हमारा कुकर ठंडा हो चुका है, अब इसको हम खोलेंगे।
अब इसे हम एक सर्विंग बाउल में लेंगे। इस तरह से mutton biryani हमारी खाने के लिए एकदम रेडी है।